नमस्कार साथियों, मैं Rishi गुजर आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और फाइनली आरपीएससी ने कृषि विभाग की चौदह वैकेंसियों का notification है वो यहाँ पे रिलीज कर दिया, तो पूरी डिटेल अपन जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए बताया सोलह दस दो हज़ार चौबीस को notification रिलीज किया है। और सबसे पहले नंबर पे अपने पोस्ट है यहाँ पे assistant agriculture officer N S A, इसका मतलब हो गया डब्ल्यू की वैकेंसी जो कि नॉन टीएसपी एरिया की है। नॉन टीएसपी एरिया की बात करें यहाँ पे तो टोटल देखिए एक सौ पंद्रह पोस्ट पे वैकेंसी आई है। कितनी है यहाँ पे देखिए डब्ल्यू की नॉन टीएसपी एरिया की एक सौ पंद्रह पोस्ट है। अब देखिए इन पोस्ट का यहाँ पे कैटेगरी वाइज डिवाइडेशन दे रखा है। जनरल की बात करें तो सबसे पहले देखिए जनरल कैटेगरी में बताया है जनरल की अट्ठाईस सीट है। जनरल डब्ल्यू ई की यहाँ पे देखिए यानी जो वुमेन है उनकी यहाँ पे आठ पोस्ट है, डब्ल्यू डी की तीन है। फिर देखिए एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी में जनरल की चौदह पोस्ट है और यहाँ पे फीमेल की तीन पोस्ट है। एसटी की बात करें तो एसटी में देखिए यहाँ पे जनरल की दस पोस्ट है और फीमेल की तीन पोस्ट है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की जनरल में अठारह पोस्ट है और फीमेल की चार पोस्ट है। एमबीसी की जनरल में तीन पोस्ट है और यहाँ पे देखिए फीमेल की एक पोस्ट है। ईडब्ल्यूएस में जनरल की आठ पोस्ट है और यहाँ पे जो फीमेल है उनकी दो पोस्ट है। तो ये तो हो गई जो एक सौ पंद्रह पोस्ट है उनका कैटेगरी वाइज डिवाइडेशन जो कि आपको समझ में आ जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अपने यहाँ पे पोस्ट है assistant agriculture officer S A, यानी नॉन टीएसपी एरिया है। फिर देखिए नेक्स्ट अपने सेकंड नंबर पे पोस्ट है असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर, यानी टीएसपी एरिया है, उसमें देखिए डब्ल्यू की टोटल दस पोस्ट है। कितनी है टोटल दस पोस्ट है, उसमें भी आप डिवाइडेशन दे रखा है जो कि आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है फिर अपने कौन सी पोस्ट है, स्टेटिक्स ऑफिसर, कौन सी है स्टेटिक्स ऑफिसर है जिसकी अट्ठारह पोस्ट है। फिर नेक्स्ट अपने एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर एग्रोनॉमी है, इसके देखिए पाँच पोस्ट है। एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर है एग्रीकल्चर बॉटनी, इसमें दो पोस्ट है। फिर छठे नंबर पे पोस्ट है एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर है प्लांट पैथोलॉजी, इसकी यहाँ पे दो पोस्ट है। नेक्स्ट देखिए सेवन्थ नंबर पे अपने पोस्ट है कौन सी है, सेवन्थ नंबर पे पोस्ट है एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर एंटेमोलॉजी, इसकी पांच पोस्ट है। Agriculture research officer agriculture chemistry की नौ पोस्ट है। एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर हॉर्टिकल्चर की दो पोस्ट है। Assistant agriculture research officer agronomy है, इसकी यहाँ पे ग्यारह पोस्ट है। Assistant agriculture research officer botany की यहाँ पे पाँच पोस्ट है। Assistant agriculture research officer plant pathology, इसकी यहाँ पे पाँच पोस्ट है। नेक्स्ट देखिए अपने तेरह नंबर पे है assistant agriculture research officer entomology, इसकी कितनी पोस्ट है तो बारह पोस्ट है। Assistant agriculture research officer agriculture chemistry की चौदह पोस्ट है। तो ये हो गई देखिए अपने चौदह यहाँ पे वैकेंसियाँ है जो कि आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ पे बताया है यदि अभ्यर्थी एक से अधिक पदों पर आवेदन करता है तो उसे प्रत्येक पद के लिए अलग अलग आपको एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल यहाँ पे करना होगा। तो ये आपको समझ में आ गई होगी। ये अपन यदि इनकी शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो सबसे पहले देखिए यदि डब्ल्यू की बात करें तो डब्ल्यू में यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है बीएससी एग्रीकल्चर या फिर बीएससी हॉर्टिकल्चर से यदि आपने कर रखा है तो आप डब्ल्यू के लिए अप्लाई कर सकते हो। बाकी और जो वैकेंसियाँ हैं उनमें क्या मांगी गई है, एमएससी मांगी गई है। जैसे कि अभी एमएससी केमिस्ट्री है तो फिर एमएससी केमिस्ट्री में आप अप्लाई कर सकते हो। तो और में एमएससी मांगी गई है, ये आप देख लीजिएगा जिस भी पोस्ट के लिए आपको देखना हो। यहाँ पे देखिए और डिटेल से यदि बात करें तो यदि पे मैट्रिक लेवल की बात करें कि आपको पे मैट्रिक लेवल कौन सा मिलेगा तो देखिए वेतन का बताया है कि पद संख्या एक और दो यानी आपके डबल ए है उसका पे मैट्रिक लेवल ग्यारह के अंतर्गत आएगा, जबकि तीन से नौ तक है वो एल चौदह के अंतर्गत आएगा, जबकि पदक्रम दस से चौदह के लिए एल बारह के अंतर्गत यहाँ पे आएगा।
आयु सीमा की बात करें, इसमें आयु कितनी मांगी गई है, तो आपकी डबल ए ओ है और इसके अलावा दस से चौदह की जो पद है उनके लिए कितनी मांगी गई है, मिनिमम एज अट्ठारह वर्ष, और इसके अलावा तीन से नौ पद तक के जो पद है उनके लिए बीस से चालीस वर्ष आपकी एज मांगी गई है। तो नेक्स्ट देखिए, यदि चयन प्रक्रिया की बात करें तो यहाँ पे देखिए बताया है अभ्यर्थियों का चयन लिखित परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा, यानी आपका पेपर होगा उसी के माध्यम से देखिए आपका सिलेक्शन होगा। परीक्षा का स्थान और तिथि के संबंध में अभी तक कोई सूचना यहाँ पे नहीं है, आगे आपको मिल जाएगी। परीक्षा उक्त पदों से संबंधित सेवा नियम के अनुसार लिखित परीक्षा का आपका आयोजन किया जाएगा और फिर उसी से आपका सिलेक्शन होगा। वो यहाँ पे देखिए इसके बारे में बताया है कि आपके पाठ्यक्रम वेबसाइट पर आपको उपलब्ध करवा दिया जाएगा। आवेदन की बात करें इनके एप्लीकेशन फॉर्म, तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म इक्कीस अक्टूबर 2024 से चल रहे हैं और ये चलने वाले हैं उन्नीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक। कब तक चलेंगे? उन्नीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आपके एप्लीकेशन फॉर्म चलेंगे, डबल ए ओ या और ये जो वैकेंसी है इनका। अब एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल होगा, तो आपको जाना है R P S C dot Rajasthan dot gov in, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर जाना है। फिर S S O I D के माध्यम से वन टाइम रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो पूरा करके और आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हो। यहाँ पे देखिए बताया है कि आपकी जो शुल्क है वो कितना लगेगा यदि, तो यहाँ पे बताया देखिए सबसे पहले सामान्य वर्ग और इसके अलावा ओबीसी और एमबीसी वर्ग के जो स्टूडेंट है जो कि क्रिमिनल श्रेणी के आते हैं उनके छः सौ रुपये लगेंगे। इसके अलावा यहाँ पे नॉन क्रिमिनल श्रेणी के ओबीसी, एमबीसी और ईडब्ल्यूएस के जो स्टूडेंट है उनके यहाँ पे चार सौ रुपये आपके फीस लगने वाली है। इसके अलावा आपके दिव्यांगजन हो गए उनके भी चार सौ रुपये यहाँ पे लगेंगे। तो ये आपको समझ में आ गई होगी। बाकी यदि एग्जाम पैटर्न और यहाँ पे देखिए बताया एग्जाम पैटर्न, तो एग्जाम पैटर्न में देखिए सबसे पहले यहाँ पे जनरल नॉलेज के यहाँ पे चालीस क्वेश्चन आएंगे और फिर कॉन्सेप्ट ऑफ सब्जेक्ट यानी आपकी जो सब्जेक्ट है उसके एक सौ दस क्वेश्चन आएंगे। टोटल एक सौ पचास क्वेश्चन आएंगे जो कि एक सौ पचास ही नंबर के होने वाले हैं। ढाई घंटे आपको टाइमिंग मिलेंगे। सारे जो क्वेश्चन होंगे आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। कैसे होंगे? ऑब्जेक्टिव टाइप के आपके क्वेश्चन होने वाले हैं और एक बटा तीन की इसमें माइनस मार्किंग होगी। क्या होगी? एक बटा तीन की माइनस मार्किंग होगी। तो ये एग्जाम पैटर्न आपको समझ में आ गया होगा कि टोटल एक सौ पचास क्वेश्चन आएंगे, जिसमें चालीस क्वेश्चन किसके आएंगे? जीके के, और एक सौ दस क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट के आएंगे। एक सौ पचास जो क्वेश्चन है एक सौ पचासी नंबर के होने वाले हैं, ढाई घंटे टाइमिंग मिलेंगे और एक बटा तीन के इसमें माइनस मार्किंग है वो होने वाली है। ये आपको एग्जाम पैटर्न समझ में आ गया होगा। अब देखिए इसका एप्लीकेशन फॉर्म है आपको फिल कर देना है। एप्लीकेशन फॉर्म की डेट भी आपको पता चल गई होगी। तो डबल ए ओ का एप्लीकेशन फॉर्म है आपको कब से मिलेगा? इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो रहा है, जो कब तक चलेगा? ग्यारह नवंबर दो हज़ार चौबीस तक आपको इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो मिल जाएंगे। तो आप ये एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर दीजिएगा। बाकी और कोई डाउट कन्फ्यूजन रहे तो आप इंस्टा पे में पूछ सकते हैं। बाकी सिलेबस के बारे में, पुराने पेपर के बारे में पहले डिटेल से अपन ने वीडियो बना रखा है, वो वीडियो आप देख लीजिएगा। बाकी यदि ये पीडीएफ आप लेना चाहे तो ले लीजिएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यदि आप पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं तो पशु परिचर की जो वैकेंसी है उसकी आप test series ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि एक सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगी। ये कहाँ पे मिलेगी? तो ये मिलेगी आपको ब्राइट एग्रो क्लासेज का ऐप डाउनलोड करना है और फिर वहाँ से आप ये test series है वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। और कोई डाउट कन्फ्यूजन रहे तो इंस्टा पे आप हमें पूछ सकते हैं, rishi dot agro के नाम से अपनी insta id है।